ए भाई साहब क्या हो गया भाई तेरे को? ये भैंस की पिच क्या हूँ? <laughs> एक डेढ़ साल के मतलब पूरी व्यवस्था कर रखी है, झाड़ू की कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। देखते हैं ये रिस्क सही होता है कि हमारे लिए खराब होता है। ऐसी लाल पीली कर रखी उन्होंने, इतना ऐसा लगा तब गोबर डालते हुए।
बहुत बढ़िया फोन भी मिला।
नेपाल के जो भाई बंधु हैं वो यहाँ पर पत्थर सारने का काम कर रहे हैं। आँख और नाक से सीधे पानी आना शुरू हो चुका है। इतनी जल्दी जल्दी खा रहा है उसको, और ओ डाला था तो ओ पे तो देख ही नहीं रहा है। क्या करोगे इसका?
पयाना है।
ऐसे ऊपर जुगाड़ करके पूरा यहाँ पर तार वायरिंग वायरिंग कर रखी है, और तब जाके ये जो सिनेमा हॉल का मजा है वो ले पाएंगे वबरा भीतर। हेलो दोस्तों नमस्कार, क्या हालचाल। मैं हूं प्रमोद रावत और आप सभी का स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में एक नए शानदार ब्लॉग के साथ। दोस्तों अभी सुबह के 11 बज रहे हैं और आज के मौसम की अगर बात करूं तो आप देख सकते हैं आसमान में जो बादल छाए हुए हैं वो कितने खूबसूरत नजर आ रहे हैं। तो ब्लॉग की शुरुआत करने के बाद हमेशा की तरह मैं जो पानी का बड़ा सा डब्बा है वो लेके जा रहा हूँ गौशाला की ओर। नमस्कार। हेलो गाइस, एक बार खांस ले। क्यों हो रही तेरे को खांसी है?
बुखार आ रहे।
बुखार आ रहे? तब भी यहाँ ठंडे में ऐसे ही घूम रहा बिना टोपी के।
ये ला रहा था।
ये ला रहा था क्या? ये थमाऊ।
थमाऊ।
क्या करोगे इसका?
पयाना है।
पयाना है, ठीक है ठीक है। और टोपी टोपी पहनागा, ठीक है, नहीं तो बुखार और खतरनाक हो जाएगा। तो पहाड़ों में आजकल मौसम बहुत ही खतरनाक ठंडा हो गया, मैं आपको बता ही रहा हूँ। तो अगर मतलब ग्लव्स ग्लव्स ना पहने, टोपी टोपी ना पहने तो फिर हालत ख़राब हो जाती है। बुखार खांसी तो मतलब आम हो जाता है यहाँ पे, ऐसा कुछ सीन है। हमें नमस्कार, ठीक ठाक शरीर पानी आपको?
तुम्हारा
हमारे भी बढ़िया छे। इस ठंडे में कौन खाता रहे ऐसे? ला इधर, ला इधर। Thank you यार, मजाक कर रहा हूँ यार। <laughs> तो भाग भाग के पहुंच चुका हूँ मैं गौशाला पर डब्बा लेके। तो गौशाला पर जैसे ही मैंने पानी का डब्बा रखा तभी मेरे को बुलावा आया है यहाँ से। यहाँ पर वाला आज खतरनाक वाली खटाई बनाई जा रही है, इसने बुलाया मेरे को। और ये बोले रंग देखो, बोल भाई साहब कैसी लाल पीली कर रखी उन्होंने। इतना मसाला क्यों डाला तुमने इसमें?
सब होता ढाई बार बार
इन्होंने मसाला मसाला कर दिया आज। कैसी हो रही खटाई? खाई भी तुमने?
अच्छी हो रही।
अच्छी हो रही है। मसाला ज्यादा तो नहीं डाला?
क्यों नहीं डाला, पर हो गया।
अब हो गया, बच्चों ने सब कर दिया है। हाथ देखिए इसके, भाई साहब तेरे तो नहीं होते, लेकिन इसके हाथ देखो।
इसीलिए तो
आ, खाली मसा खाली मसाले डाले, सिकना सुकना तो नहीं डाला? हाँ <laughs> सिकना नहीं सिन। और यहाँ पर ये गुंडा भी आ रखा है। ओ गुंडे, ये ये लात मारा क्यों मारा उसको लात? मैं खिलौना नहीं दी, क्यों नहीं दे रहा तो इसको खिलौना?
मैं दी
भाई साहब ये देखो कटोरी भर के दे रहे हैं। मेरे तो मुंह में पानी भी आ रहा है और डर भी लग रहा है। कैसी लाल पीली कर रखी इन्होंने मसाले से।
आ, खटाई तो एकदम बढ़िया है, लेकिन इन्होंने नमक ज़्यादा भमका दिया, मतलब बहुत ज़्यादा नमक डाल दिया। और मेरा कैमरामैन पता कौन है? ये देखो डुगू महाराज, और हंस रहा वहां से। <laughs> हो गया, हो गया। तीन ढाई। और नमक डालने वाली कौन थी रे?
इसका।
इसी का। <laughs> आ, और दादी यहाँ पर है। दादी खटाई तो बढ़िया है नहीं, पर नमक हो गया। हाँ चलो कोई नहीं, बच्चे करते ही हैं ऐसे। और इसके हाल देखिए यहाँ है, खटाई भी खा रही है और खटाई के साथ पानी पी रही है। और मिर्च डालने वाली भी यही थी, नमक भी है इसी ने डाला नहीं सब। हाँ, मिर्च और नमक तो बहुत तगड़ा था भाई, मतलब आंख और नाक से सीधे पानी आना शुरू हो चुका है। अब पर पानी पीना सही नहीं है इसके बाद, ठीक है?
मैंने पी भी लिया।
पी भी लिया, खा लिया, ऐसा करना है। तेरे को नहीं लगा हुआ मिर्च? नहीं हुआ? ये खुशी बहुत मिर्च वाली है, है ये खतरनाक है।
चीनी नहीं ढाई थी।
और इसकी तो हालत खराब हो गई ना, इसके तो कान से धुएं आना शुरू हो चुका है। तब भी खा रही है, क्या करें, नहीं खाना तो है ही।
खाना है पर।
तो चलो मज़ा आ गया, बहुत ही तगड़ा वाला खटाई खा गए। हाँ हाँ। और यहाँ देखिए अपनी माँ भी आ चुकी है ऊ लेके सामने पहाड़ी से। तो माँ के साथ साथ एक बार फिर गौशाला चले जाते हैं। और यहाँ पर एक माल्टा है, अरे अरे ये माल्टा भी शायद वही वाला है जो मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था। यहाँ से ना माल्टे सारे चिड़िया पुतली पुतली सब खा रही है। तो पहुँच चुके हैं हम गौशाला पर, और यहाँ पर हमारी भैंस इंतज़ार कर रही होगी माँ का, और साथ साथ में हीरा मोती भी। आजकल इनको जंगल लेके नहीं जा रहे हैं क्योंकि हमारे यहाँ ना बहुत तगड़ा वाला पाला गिरता है। तो हमारा जो पंगरोली फील्ड है ना वो पाले से पूरा सा जल चुका है, बिल्कुल सफ़ेद सफ़ेद हो गया है, एक भी घास वहाँ पर हरी नहीं है। तो एक दिन आपको सुबह सुबह पंगरोली लेके जाएंगे और बताएंगे आपको वहाँ पर कितना पाला पड़ता है। ये कैच, हे वाह, मेरी माँ बहुत तगड़ा कैच पकड़ती है। और माँ ने सीधे वो डाल दिया अपने मोती के पास। और क्रिकेट के बारे में तो क्या बताएं अपने माँ और बापूजी का, मतलब भारत का एक भी मैच ऐसा नहीं होगा जो माँ और बापूजी ने नहीं देखा होगा। और हमारी गौशाला के ठीक यहाँ मैं आपको दिखाऊं तो मैंने आपको परसों बताया था, हमारे नेपाल के जो भाई बंधु हैं वो यहाँ पर पत्थर सारने का काम कर रहे हैं। सुबह से शाम तक वो यहाँ पर पत्थर सारते हैं और उसके बाद शाम को यहाँ पर कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बना देते हैं। तो यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर आपको नज़र आ रहा है ना, तो ये इसको बोलते हैं हमारे यहाँ चट्टा। और ये एक चट्टा नहीं है, तीन चट्टे हैं, एक यहाँ से यहाँ तक है, एक यहाँ से यहाँ तक, एक यहाँ से यहाँ तक, तीन चट्टे वो लगा चुके हैं। और शाम को फिर एक दो चट्टे और वो यहाँ पर लगाने वाले हैं। और एक चट्टे का जो हमारे यहाँ रेट चल रहा है ना, वो है छः हज़ार रुपये। और आप बोल रहे होंगे इतने पत्थरों का हम क्या करते हैं। वैसे कई बार मैं बताता रहता हूँ, लेकिन फिर भी एक बार फिर बता देता हूँ, क्योंकि हर दिन हमसे नए लोग जुड़ते हैं तो उनको बताने भी मेरी जिम्मेदारी है। तो हमारे पहाड़ों में ना लगभग आज से कुछ साल पहले तो सौ प्रतिशत मतलब मकान जो है वो पत्थरों से ही बनाए जाते थे, लेकिन आजकल थोड़ा बदलाव आ गया है। आजकल बीस तीस परसेंट ऐसा हो गया है कि लोग अब ईंट लेके आ रहे हैं, ईंट से ही मकान बना रहे हैं। ईंट में थोड़ा ये सहूलियत है ना, जल्दी बन जाता है, और पत्थर में थोड़ा उसको सही से डिज़ाइन करो, फिर लगाओ, फिर मिट्टी में उसको चिपकाओ, तो बहुत टाइम लग जाता है। तो लोग अपनी अपने टाइम को बचाने के लिए ईंट का ही ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। लेकिन अगर पत्थर की मकान की बात करूँ ना, तो पत्थर की मकान दस गुना बेहतर होती है किससे, ईंट की मकान से मजबूती में। वैसे भूकंप भूकंप आएगा तो थोड़ा नुकसान इससे ज़्यादा होता है, लेकिन मजबूती बहुत तगड़ी होती है और इनकी लाइफ जो होती है ना पत्थर के मकानों की, वो बहुत ज़्यादा होती है। हमारे पहाड़ों में अभी भी जगह जगह पत्थर के ही मकान बनाए जाते हैं। जैसे कि मैं ये दिखाऊं आपको, तो ये देख सकते हैं, ये हमारी गौशाला पत्थर से बनी हुई है। तमाम गौशालाएँ आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी, तमाम नज़र आ रही होगी, तो सब पत्थर से बनी हुई है। और साथ साथ में यहाँ ऊपर चाचा लोगों की मकान है वो पत्थर से है। अभी जहाँ पर मैं खटाई खाने गया था तो वहाँ पर जो बड़ी सी मकान है तो वो भी पूरी पत्थर से यहाँ पर बनी हुई है। तो पत्थर से ही हमारे पहाड़ों में मकान बनते हैं, लेकिन अब क्या कर रहे हैं, पत्थर का यूज़ कम कर रहे हैं। और इन पत्थरों का जो अभी तक यहाँ पर सार रखे हैं ना ये पत्थर, तो इनका यूज़ बस फाउंडेशन डाल रहे हैं, क्योंकि फाउंडेशन भी मजबूत चाहिए, तो पत्थर तो मजबूत होता ही है। और आजकल ना यहाँ ऊपर की साइड धूप नहीं लग रही है, तो इस वजह से हमारी भैंस का जो है वो स्थान थोड़ा चेंज हो गया है। दिन में माँ क्या करती है, यहाँ पर बांध देती है इसको। ये मेरे नीचे आप ठीक देख सकते हैं, यहाँ पे गेंडा लगा हुआ है। तो फिर जैसे ही शाम होगी उसके बाद तो अंदर लेके जाएंगे। तो माँ ने यहाँ पर भैंस के पास ऊँ डाला था, लेकिन वो वो खा नहीं रहा है। तो मैंने आपको बोला था ना, हमारे मवेशियों का जो पसंदीदा घास है वो है भ्यूँ। तो माँ ने इसके पास भ्यूँ डाल दिया है, और भ्यूँ को हिंदी में बोलते हैं भीमल। हेलो, ये देखो कितनी जल्दी जल्दी खा रहा है उसको। और ओ डाला था तो ओ पे तो देख ही नहीं रहा है। और यहाँ दिखाऊँ तो हमारे हीरा मोती के पास माँ ने यहाँ पर डाला ओ, और ये अच्छे हैं तो इन्होंने खाना भी शुरू कर दिया है, लेकिन अपनी भैंस बड़ी चालू है। तो गौशाला पर अभी मेरा कोई काम नहीं है, तो मैं चलता हूँ घर की ओर। माँ अपने जो भी यहाँ पर काम होंगे उनको निपटाएगी। तो आ चुका हूँ मैं घर पे, और घर आके मैंने सीधे चाय ले ली है। तो ठंडे ठंडे मौसम में चाय का आनंद लेते हैं, और उसके बाद तो खाना भी तैयार होने ही वाला है, फिर खाना खाते हैं। तो खाना तैयार है, और आज काफ़ी दिनों के बाद खाने में एक बार फिर चौसा भात और उसके साथ माल्टे हैं। और यहाँ दिखाऊं तो आज एक बार फिर बाहर पे जो हमारा किचन है हट्टी, उस पे ही खाना बना हुआ है।
ए भाई साहब, क्या हो गया भाई तेरे को? इसीलिए मैं इसको बाघ बोलता रहता हूँ, ये बाघ की तरह है देखो, कैसे कर रहा दांत। <laughs> बाई चांस खुल गया तो मेरे तो मतलब टुकड़े टुकड़े कर देगा ये। <laughs> तो चलो, ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे। अभी आ रखा हूँ मैं खाना खाने के बाद चाचा लोगों के घर पे, क्योंकि चाचा लोगों का थोड़ा डिश ख़राब हो गया था तो फटाफट ठीक भी हो गया है। और यहाँ दिखाऊँ मैं तो यह है इस लाल इसने आज सुबह सुबह ऐसी खटाई खिलाई कि पेट गड़बड़ हो गया सीधे। हैं? क्यों खिलाई तूने ऐसी?
इसने बोला था तो कहानी
<laughs> देखो क्या बोल रही है। और अभी यहाँ देखिए गणेश महाराज और अनुष्का लाल भी पहुँच चुकी है। और गणेश महाराज और ये दोनों ना अभी तक गोबर डाल रहे थे। तो गणेश महाराज कैसा लगा तब गोबर डालते हुए?
बहुत बढ़िया फ़ोन भी मिला।
<laughs> फ़ोन नहीं मिला, बहुत बढ़िया। और अनुष्का लाल को कुछ नहीं मिला। देव तभी तो बोलता हूँ मैं इसको हमेशा इसको देख के एक ही शब्द निकलता है। और ये देखिए खप खप कर रहे हैं। जब बोलते हैं टोपी पहना कर, टोपी पहना कर, वो तो अभी पहन रखी है, जब खप खप शुरू हुआ होगा।
अभी क्या पर
गोलू लाल भी आज सुबह सुबह ऐसे ही कर रहा था। और यहाँ देखिए इस महारानी के हाल, किताब पढ़ी जा रही है और बाल सुलझाए जा रहे हैं इसके। कितने दिन से नहीं सुलझाए रे बाल?
कल ही तो सुन जाए थे।
कल ही तो सुलझाए थे, तभी उतने खतरनाक उलझे रखे हैं।
आज तो नहाई हूँ ना मैं।
ओ नहाती हुए तो? मेरे को तो आज ही पता चला।
आप भी कौन सा नहाया थे?
मैं तो कहाँ नहाता हूँ, मेरे को तो दो महीने हो गए, मैं अभी तक नहीं नहाया।
तुमको तो अभी एक हफ़्ता
और ये गणेश महाराज, बच्चा है तू? बच्चा है तू? बच्चा है तू? हैं?
मेरे
ये मेरे लिए है, ठीक है?
तुम भी बच्चे इनको
हम तो बच्चा ही है ना, छोटा बच्चा नहीं हूँ, छोटा बच्चा उम्र का कच्चा नाटक राना रे। और चाचा लोगों के घर पे मैं बताया था कि डिश ठीक करने के लिए आ रखा हूँ, तो यहाँ देखिए चाचा ने क्या मस्त वबरा भीतर व्यवस्था कर रखी है, पर्दे वाली टीवी लगा के। ये देखिए, तो इसका भी अलग ही मज़ा है मस्त दीवार पे। और यहाँ अंधेरे में ना अंदर वबरा भीतर जो सिनेमा हॉल में मज़ा आता है ना मूवी मूवी देखने का, तो वही मज़ा यहाँ पर देखने का आ रहा है। तो चाचा जी ने मस्त ऐसा कुछ कर रखा है जुगाड़ टाइप का। और ये है हमारे चाचा जी। हेलो गाइस। और पहाड़ी लोग कितने जुगाड़ी होते हैं आप लोगों को मैं दिखाऊं तो यहाँ देखिए कैसे ऊपर जुगाड़ करके पूरा यहाँ पर तार वायरिंग वायरिंग कर रखी है, और तब जाके ये जो सिनेमा हॉल का मज़ा है वो ले पाएंगे वबरा भीतर। और गणेश महाराज कैसा लगा तब?
बढ़िया।
<laughs> गणेश को तो ऐसा हो गया भाई हमारे घर में होता तो मजा ही आ जाता बोले। <laughs> तो अभी वबरा भीतर ना टीवी देख के बड़ा मज़ा आ गया और मन कर रहा है कि मैं भी ज़रूर ऐसा कुछ खरीदूंगा जिससे कि ऐसे मस्त लेटे लेटे इतने बड़े पर्दे पे टीवी देखने का अलग ही मज़ा होगा। और चाचा ने ना यहाँ पर देखिए बहुत सारे जो झाड़ू होते हैं वो घास से बनाए हुए हैं, मतलब ये देख सकते हैं आप कितने सारे झाड़ू यहाँ पर रखे हुए हैं। तो एक डेढ़ साल की मतलब पूरी व्यवस्था कर रखी है, झाड़ू की कोई दिक्कत होने वाली नहीं है।
और चाचा बोल रहे हैं दो साल लगभग आराम से झाड़ू चले जाएंगे, तो ऐसे भी हो जाता है। मार्केट में अगर यही झाड़ू लेने जाओगे तो सौ डेढ़ सौ से कम नहीं मिलने वाला है। तो अभी मैंने झाड़ू आपको दिखाया और अब देखिए मैंने बहुत पहले आपको ये बंदूक दिखाई थी, तो चाचा जी ने घर पे ही खुद बनाई है, तो गणेश महाराज ने वो ले ली। टपा आएगा उसको, क्या कर रहा था ये भैंस की पिच क्या हूँ। <laughs> शाबाश। चलो तो अब, अब जो भी बनाएगा चाय बनाओ भाई, क्योंकि धूप गायब हो चुकी है और धूप जैसे ही गायब होती है अपने घर पे तो मैं चाय बना लेता हूँ। तो आज अनुष्का बनाएगी चाय। तो अभी आ चुका हूँ मैं अनुष्का लोगों के घर पे और यहाँ पर चाय भी तैयार है, तो फटाफट चाय पीते हैं। और साथ में यहाँ पर आग भी जली हुई है और बड़ा सा कितला भी चूल्हे में चढ़ा हुआ है, तो इसमें हो रहा है पानी गर्म। तो अभी हमारी बुआ जी हमारे घर पे पहुँच चुकी है और यहाँ दिखाऊँ मैं आपको, तो मैं लेके जा रहा हूँ ये वाला थैला चक्की पे। परसों मैंने आपको बोला था कि मैं चक्की पे लेके जाने वाला हूँ, मंडवा हो गया, गेहूँ हो गया, तो परसों तो नहीं लेके गया मैं, तो ये वाला थैला अभी लेके जा रहा हूँ। तो फटाफट चलते हैं, वैसे साढ़े तीन तो हो ही गए हैं, अभी पिसेगा या नहीं पिसेगा कुछ पता नहीं। तो खमोली गांव का जो घना जंगल है उसको पार करके मैं अभी पहुंच चुका हूं नैनी गांव के धार में। तो यहाँ पर भैरवनाथ का मंदिर है, मेरे साथ अनुष्का है, चाची है और हमारे बड़े भाई साहब हैं, वो अभी आए नहीं तो वो भी हमारे साथ आ रहे हैं। तो भगवान जी के ज़रा दर्शन हमने कर लिए हैं, आप लोग भी कर लीजिए। तो अभी थैला लेके हम पहुंच चुके हैं चक्की पे और ये जो चक्की है ये है मालकी गांव की और ये है हमारे चाचा जी यहाँ के ऑनर। हेलो गाइस बोला यार, ये बात। <laughs> और मालकी गांव मैं दूर से कई बार आपको दिखाता रहता हूँ। तो ये है सामने मालकी गांव। तो हमारा जो थैला है वो पिस के बिल्कुल तैयार हो चुका है और जैसे हम यहाँ से निकलने वाले थे ना, तो यहाँ पर क्या बन तुम चचा बोर्ड आता हूँ। <laughs> हाँ चचा, तो यहाँ पर चाचा जी आए हैं और ये हमारी वीडियो देखते हैं, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और हेलो गाइस हो जाए तो हेलो गाइस ये बात। <laughs> और शरीर पाए ठीक ठाक, तो चलो ठीक है, चलना हुआ तब।
हाँ, सब ठीक है। हाँ, ठीक,
तो चलो चलते हैं। और हमारे साथ दो और भी आ रखे थे, अनुष्का और भाई साहब, वो पहले ही चले गए हैं।
दोस्तों, हम जिस रास्ते से आए थे अभी उस रास्ते से नहीं जा रहे हैं क्योंकि वो थोड़ा लंबा पड़ रहा था। और जिस रास्ते पे अभी चल रहे हैं ना, वो रास्ता है बड़ा खतरनाक। ये वो <laughs> मर गया था मैं। और ये देखो, ऐसी खतरनाक चढ़ाई, रास्ता भी सही से नहीं है। और यहाँ मैंने आपको बताया भी था, जंगली जानवरों की खतरनाक खतरनाक गुफाएं हैं, लेकिन क्या करें, टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया तो हमने शॉर्टकट लिया है। अब रिस्क तो लेना ही पड़ता है थोड़ा बहुत, वही हमने भी लिया है। तो चलो देखते हैं ये रिस्क सही होता है कि हमारे लिए ख़राब होता है। तो अभी घने और ख़तरनाक जंगल को पार करते हुए हम पहुंच चुके हैं अपने गांव के खेतों में, और हालत जो है वो बहुत ख़राब हो गई है, सही से बोला भी नहीं जा रहा है। और चाची ने तो डंडा ही उठा लिया था, नहीं तो नहीं चला जाता वाला। अब थोड़ा यहाँ पर पाँच मिनट रुकेंगे, उसके बाद चलेंगे आगे। तो अभी पहुंच चुका हूं मैं घर पे, और घर आते आते ना मतलब कपड़ों की हालत आप देख सकते हैं, ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा आटा आटा हो गया है। मुझे लग रहा है कि एक किलो आटा ऐसे ही में बर्बाद हो गया हमारा। <laughs> तो चलो ऐसा चलता रहता है।